बातकरते विदान सभास अत्र की सियासत की निकली है तो जिक्र उस बात का भी है जिस पर विपक्षियों ने योगी सरकार को आज खूब घेरा यूपी की खस्ता हाद सडकों पर हंगामा हुआ तो पुमुक्य मत्री केश्यो प्रसाद मौरे ने मोचा सम्हाला और एक बाद फिर दावा किया कि 15 जून तक बदल जाएगी यूपी की टूटी सडकों की तस्वीर रिपोर्ट देखे भीते न जाने कितने दशकों से ये तस्वीरें यूपी की सडक परिवाहन व्यवस्था को मूच इड़ाती नजर आती हैं लेकिन अब बस बहुत हुआ जल्द ही या फिर कहें कि बस महिने भर के भीतर ही ये तस्वीर बदलने वाली है क्योंकि सरकारी दावों की अगर माने तो 15 जून तक यूपी की तमाम सडकें गड़ा मुक्त होने वाली हैं पहले मुख्यमंत्री ने ये आदेश जारी किया और अब उप मुख्यमंत्री ने भी विधान सभा को कुछ ऐसा ही भरोसा दिया है यूपी विधान सभा सत्र के तीसरे दिन सूबे की सडकों पर चर्चा शुरू हुई तो विपक्ष ने हंगामा शुरू कर दिया सडकों की बदहाली पर सवाल उठाए तो उप मुख्यमंत्री केशो प्रसाथ मौरे ने एक बार फिर दोहराया कि सरकार 15 जून तक सूबे की सभी सडकों को गड़ा मुक्त करने का संकल तो पूरा करेंगी सरकार बनने के साथ ही योगी सरकार ने अपने शुरूआती एलानों में यूपी की सड़कों को गढधा मुक्त करने का वादा किया था इसके लिए योगी सरकार ने बाकाइदा 1400 करोड रुपए भी जारी कर दिये थे 6 माई को धनराशी जारी करने के एलान के साथ ही योगी ने लोक निर्मान विभाग को गढधे बरने के लिए 40 दिन का वक्त दिया था जिसमें से 11 दिन वीत चुके हैं यूपी में करीब 11,000 गढधे भरे जाने हैं अकेले लखनव जोन में ही 1600 सड़कें टूटी फूटी हैं सरकार ने न केवल सड़कों को गढधा मुक्त करने का दावा किया है बलकि मुक्यमंत्री ने ये आदेश भी दिया है कि सड़कों की मरमत में गुर्वत्ता का खयाल भी रखा जाए यही नहीं गढधा मुक्त होने के बाद PWD के मुक्य सचयू बनी हुई सड़कों की वीडियोग्रैफिक करेंगे विपक्षी ने जहां हंगामा किया और सड़कों की बधाली का मुद्दा उठाया तो वहीं उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीम केशा मुर्या ने दावा किया कि 15 जून तक उत्तर प्रदेश की सभी सड़कों को गढधा मुक्त कर दिया जाएगा आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री सीम योगी ने कहा था कि उत्तर प्रदेश की सभी सड़कें 15 जून तक गढधा मुक्त हो जाएगी आज उसी बात को उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीम केशा मुर्या ने दोहराया है कमरामेन जै परकाश के साथ नीरज मिश्रा इंडिया 24-7 लखनो